नानी दादी ने समझाए सुंदरता के कुछ घरेलू टोटके। पहला, घर पर ब्लीच बनाने के लिए दही में बेसन मिलाकर लगाएं। थोड़ी देर मसाज करके छोड़ दें और फिर चेहरे को साफ कर लें। बेहद फ़ायदेमंद है ये ब्लीच। इससे बेहतर कोई भी ब्लीच नहीं, चाहे आप कितने भी पैसे खर्च कर लो। जो रिजल्ट ये देगा उस ब्लीच का नहीं आएगा। दूसरा, दही का पैक भी आपके फेस पर जमी गंदगी को हटाने और चेहरे की चमक बढ़ाने के लिए कारगर है। इसके लिए आप दो चम्मच दही लें और अपने चेहरे पर फेस पैक की तरह अप्लाई करें। दो मिनट तक इसको लगा रहने दें, फिर चेहरे की मसाज करें और ठंडे पानी से चेहरा धो लें। तीसरा, यदि आपके चेहरे पर कील मुहासे हैं तो मेहंदी के पत्तों को पीसकर उसमें नींबू का रस मिलाकर लगाने से बहुत जल्दी पिंपल्स ठीक हो जाएंगे। चौथा, मुल्तानी मिट्टी को रात में पानी में भिगोकर रख दें। सुबह इसका पेस्ट बनाकर इसको चेहरे पर लगाएं। सूख जाने तक चेहरे पर ऐसे ही लगाकर छोड़ दें। इसके बाद चेहरा पानी से धो लें। चेहरे को टावल से साफ करके मॉइस्चराइज़र लगा लें। पांचवा, दो बादाम पीस लें और उसमें थोड़ा सा नींबू का रस और शहद मिलाकर चेहरे पर लगाएं। थोड़ी देर बाद साफ कर लें। चेहरा बेहद मुलायम हो जाएगा। छठा, शहद में कुछ बूंदें नींबू के रस की मिलाकर मास्क की तरह लगा लिया करें। आपका चेहरा चांद की तरह चमकने लगेगा। सातवां, नींबू के छिलके को सुखाकर उसमें दूध मिलाकर रात में अपने चेहरे पर लगाएं। चेहरे का रंग भी निखरेगा और चेहरे के दाग धब्बे भी हट जाएंगे। आठवां, पपीता जितना फ़ायदेमंद सेहत के लिए है उतना ही असरदार चेहरे के लिए भी है। पके हुए पपीते का एक टुकड़ा लें और इसको अच्छी तरह से मैश कर लें। फिर इसमें एक चम्मच कच्चा दूध मिलाकर पेस्ट तैयार करें। इस पेस्ट को फेस पर पैक की तरह लगाएं। सूख जाने पर चेहरे को धो लें। चेहरा चमक जाएगा।
नोवा, टमाटर का जूस पीना सेहत के लिए तो फ़ायदेमंद है ही, चेहरे की चमक को बढ़ाने में भी ये मदद करता है। अपने चेहरे पर जमी धूल मिट्टी को हटाने और स्किन को चमकाने के लिए एक टमाटर का जूस निकालें। इस जूस को अपने चेहरे पर पैक की तरह लगाएं। जब हल्का सा सूखने लगे तब दो मिनट तक चेहरे की मसाज करें। इसके बाद चेहरे को पानी से धो लें। दोस्तों, आपको हमारे ये टिप्स कैसे लगे और कौन सा टिप्स सबसे अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं ऐसे ही और टिप्स के साथ और जानकारियों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक दोस्तों धन्यवाद।